नुहू चिले में सौंबार को विश्व हिंदू परिशत हर्याना के ततुधान में दोतिये ब्रेच मंडल मिवात दर्शन यात्रा नुहू के नलहेश्वर मंदर पहुँची मिवात दर्शन यात्रा में आरसेस, बजरंग दल, वेश्व हिंदू परिशत, दुर्गा वाहिनी, गौरक्षा दल, हर्यानाव अन्य हिंदू संगठन हजारों की संक्या में पहुँचे यह मिवात दर्शन यात्रा नुहू के नलहेश्वर मंदर से शुरू होकर प्रोचपूर जिरका के सिम मंदर तथा सिंगार गाओं के राधा कृष्ण मंदर में समाप्थ होगी बताया चरहा है कि पुलिस ने सुरक्षा विस्ता को लिकर ग्यारे सो पुलिस जवानों की ड्यूटी लगाई है बता दें हिंदू समाच के लोगों के मुताबिक मेवाद दर्शन यात्रा का मुख्यों देश्य जिले में हिंदूों का जबरन धरम परिवर्तन वे गोहत्या बंद कराना है इस यात्रा का नाम है मेवाद ब्रिज मंदल ठार्मिक यात्रा मेवात कृष्ण की धर्ती है यहां का चप्पा चप्पा धार्मिक द्रिफ्टी से बड़ा मैत्वका है यहां महभारत काल से भी पुराने मंदिर हैं और इतने पवित्र मंदिर हैं कि अध्यातवास में भी पांडवों को यहां आकर रहना पड़ा यही वो इस्थान है जहां भगवान कृष्ण ने पांडवों और कौरवों को बुलाकर संधी की बाचित करने की कोशिश की दुर्भाग्य से इस पवित्र स्थान का चरित्र बदल गया यहां हिंदू का जीना दीभर हो गया यहां दिन दहारे गव हक्त्या होने लगी हमारी बेहन बेटी की इज़्जत सुरक्षे तही रहे मिवाद के लोगों की ये तकलीफ हर्याना के लोगों से नहीं देखी गए उन्होंने कहा प्रशासन जो करना चाहे करे सरकार की जो इच्छा है करे लेकिन हम करेंगे और इसलिए पिछले साल से पूरे हर्याना के हजारों लोग यहां के तीन प्रमुख मंदिरों में आते हैं एक यात्रा का स्वरूब बन गया है पिछले साल तक यह यात्रा थी केवल विश्व हिंदू परिशत बजरंगल की अब यह यात्रा समाज की बन गया समाज के लोग आते हैं कल्हंड जहां हम बैखे है नल्हंड महादेव यहां से यह यात्रा शुप होती है यहां के बाद हम जाएंगे जिर महादेव के मंदिर में फिरोटपुर जिरका में है वहीं पांडव रहे थे वहां का शिवलिंग उनके द्वारा इस्थापित है उसके बाद हम जाएंगे श्रिंगार मंदिर गाउं में वहां श्रिंगार मंदिर है भगवान कृष्ण जब आये थे बाल रूप में उनका गाउं के लोगों ने श्रिंगार किया था पुजा की थी उस याद में वो मंदिर है वो ताला आज तक महां पर है वैसे तो चपपा चपपा पवित्र है लेकिन ये तीन प्रमुख मंदिर है जहां हजारों यात्री जो आज आएंगे वो जाएंगे और यहां के हिंदु समाज के साथ एक भाव दिखाएंगे आप अकेले नहीं हो आपके साथ हम भी है कुछ होगा पूरा हर्याना यहां पर आ सकता है अभी हम पूजन के लिए आए है